नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में करने वाले हैं संविधान सभा यानी भारतीय संविधान सभा का गठन, उसमें कैसे सदस्यों को चुना गया था। पिछली वीडियो के अंदर हमने भारत का इतिहास देखा था, थोड़ा बहुत जो polity से रिलेटेड था, ज़्यादा हमने उसको कोई डिटेल से नहीं लिया है, जितना lucent की बुक में है उतना ही हम कवर कर रहे हैं। अच्छा, इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो वहाँ पर आप जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं अपनी। देखिए, कैबिनेट मिशन आया, कैबिनेट मिशन, मिशन ने कहा कि देखिए आप भारतीय, आपका संविधान बनाना है तो आपको संविधान बनाना है तो आप एक संविधान सभा का मतलब कि इसका निर्माण करिए। उसके लिए क्या किया गया, ये जो मिशन था, अरे चल रहा है ना, हाँ चल रहा है। अच्छा, ये जो मिशन था, इस मिशन के अंदर क्या थे, तीन सदस्य थे। एक तो थे sir Stafford Cripps, Lord Pethick Lawrence और ए बी अलेक्जेंडर। अच्छा, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो कैबिनेट मिशन आया था उसके अंदर कितने सदस्य थे और उनके नाम क्या-क्या थे। मतलब कि तीन ऑप्शन दे देगा, चौथा जो है वो ये कहेगा कि इनमें से कौन सा नहीं था, ये भी पूछ सकता है। अच्छा, यहाँ पर देखेंगे क्या हमारे देश में जब ये 1946 के अंदर संविधान सभा का जो गठन हुआ था, क्या ये तभी हुआ था क्या? क्या इससे पहले किसी भी भारतीय के मन में ऐसा ख्याल नहीं आया था कि, कि हमें भी विधानसभा का मतलब, अ, विधानसभा के लिए विधानसभा का गठन करना चाहिए? भाई आया था, 1924 में आया था। स्वराज पार्टी ने ये प्रस्तुत किया था कि भैया हमें संविधान सभा का गठन करना चाहिए संविधान बनाने के लिए। एकदम से रातों रात ख्याल नहीं आ गया या फिर कैबिनेट मिशन आया इसने कहा कि बनाना चाहिए, तो ऐसा नहीं है भाई। यहाँ पर जो है पहले आ चुका है आइडिया, ये दिमाग में आ चुका है, बातें भी हो चुकी हैं इसके पीछे। अब क्या होता है, जब ये बात हो गई भैया 1946 में बन गया, तो भाई कितने सदस्य होंगे ये बात भी हुई। तो देखिए सदस्य हुए 389, क्लियर। यहाँ पे ये अविभाजित भारत है अभी फिलहाल कि भाई ये यहाँ पर आए थे, उधर से जिन्ना जो था वो वहाँ पर, अ, अपनी मांग लेके बैठा था कि हम हमें पाकिस्तान चाहिए, पाकिस्तान चाहिए। अब यहाँ पर जब देखिए एक बात है कि जब ब्रिटिश, अ, जो ये कर रहे थे, देश को विभाजित कर रहे थे, तो वहां पर एक इन्होंने ब्रिटिश ने ही या फिर अंग्रेजों ने एक आइडिया दिया था कि आप एक काम करिए, पाकिस्तान आप बना लीजिए, एक अलग से बना लीजिए, लेकिन कंट्री एक रहिए, मतलब कि भारत एक कंट्री रहेगा, लेकिन अब पाकिस्तान एक अलग से मतलब कि एंटिटी होता है ना कि जैसे जम्मू कश्मीर का अलग संविधान हो गया या अलग से वो अपने आप को ऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन है तो वो भारत का ही सही। ऐसे ही मतलब कि एक सुझाव दिया गया था, लेकिन भैया जिन्ना अपनी जिद पे अड़ा हुआ था, कहता ना ना मुझे तो अपना सब कुछ अलग चाहिए। तो ये चीजें थी। तो जो भारत का संविधान सभा थे इसमें कुल सदस्य जो थे 389 निश्चित हुए थे, अविभाजित भारत, यानी जब तक भारत का मतलब कि विभाजन नहीं हुआ था, ध्यान रखना इस चीज को। जब भारत का विभाजन हो जाएगा फिर से दोबारा से बनेगी जिसके अंदर सदस्यों की संख्या कम हो जाएगी। अब यहाँ पर 389 के अंदर ब्रिटिश प्रांत भी पूछ लेते हैं कि भैया ब्रिटिश प्रांत के अंदर कितने सदस्य थे, 292 सदस्य थे ब्रिटिश प्रांत के अंदर, जिसमें ब्रिटिश ब्रिटिश लोगों का सीधा इंटरफेयर रहता था, वही शासन करते थे। चार कमिश्नर चार कमिश्नर थे क्षेत्र थे, चार कमिश्नर क्षेत्र थे, यही सेम टू सेम एक तरीके से ब्रिटिश प्रांत भी हो जाएंगे। यहाँ पर भी ब्रिटिश का सीधा सीधा कंट्रोल हुआ करता था। 93 देसी रियासतें थी। अब समझ में आया टोटल कितने हो गए, थ्री टू हंड्रेड नाइन्टी टू और फोर ये और 93 ये देसी रियासतें। अब पूछा जाता है कि भैया देसी रियासतें कितनी थी, चीफ कमिश्नर चीफ कमिश्नर क्षेत्र कितने थे, ब्रिटिश प्रांत कितने थे, टोटल सीट कितनी थी जब शुरुआत में संविधान सभा गठन हुआ। अच्छा आगे चलते हैं। अब क्या हुआ, मिशन योजना जो थी 1946 में संविधान सभा का चुनाव हो गया इतनी सीटों के लिए। अब यहाँ पर जो थे जब चुनाव हुआ तो उसके अंदर कितने थे, जो 389 प्रांतों के लिए जो निर्धारित 296 सदस्यों के लिए जो चुनाव हुए उसमें से जो प्रांत थे उनकी विधानसभाओं से 208 जो थे वो कांग्रेस के लिए, 73 जो थे वो मुस्लिम्स के लिए और 50 जो थे जो अन्य दल थे उनके उम्मीदवारों का वो मतलब कि वो चुनकर आए यहाँ पर। अब यहाँ पर डेट इंपॉर्टेंट आपके सामने 9 दिसंबर, 11 दिसंबर और 13 दिसंबर, डेट मतलब कि ईयर सेम है 1946, ठीक है, 1946, ठीक है, दिसंबर डी लिख लेते हैं यहाँ पर, डी डी यानी 9 दिसंबर, 11 दिसंबर, 13 दिसंबर। भैया 1946 में संविधान सभा का गठन हो गया, सदस्य सदस्यों की संख्या निर्धारित हो गई, उनके ऊपर चुनाव हो गए, कांग्रेस उसके अंदर 208, मुस्लिम 73 और 15 जो है वो अन्य जो स्वतंत्र उम्मीदवार जो थे वो निर्वाचित हुए। अब क्या हुआ, अब होगी मीटिंग, अब मीटिंग तो होगी ना, सारे सदस्य आओ भैया तुम चुन कर आए हो अपने अपने प्रांतों से, आके अब बात करते हैं, मीटिंग करते हैं। तो मीटिंग हुई 9 दिसंबर 1946 को पहली मीटिंग होती है। अब मीटिंग में कोई तो होता है ना जो पैरवी करता है, भैया कोई तो लीडर होगा जो बताएगा कि आज की डेट में हम ये करेंगे, हमारे ये ये चीज़ें हमें लिखनी है, ऐसी ऐसी समितियां हमें बनानी है, तो कोई तो होगा। तो उस वक्त तो जो ये मीटिंग हुई, अब इंपॉर्टेंट है कहाँ हुई, दिल्ली के अंदर। दिल्ली के अंदर कहाँ, काउंसिल चैम्बर के जो लाइब्रेरी है वहां पर हुई थी। अब यहाँ पर जो थे, जो लीडर जो थे उनको बनाया गया, सबसे पहले डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया। क्यों बनाया गया? क्योंकि सबसे बुजुर्ग थे, तब तक तो कोई मिल नहीं रहा था, कहता भैया सबसे ओल्ड हैं, इन्हीं को इज्जत दे देते हैं और इन्हीं को यहाँ पर अस्थायी यानी टेम्पररी तौर पर यहाँ पर अध्यक्ष बना देते हैं। तो यहाँ पर बना दिया गया टेम्पररी तौर पर। क्वेश्चन पूछा जाता है कि अस्थायी कौन था और स्थायी कौन थे। 9 दिसंबर को ये बात होगी। उधर ये मुस्लिम लीग आई नहीं, ये तो अपना लेकर बैठे थे ना कि हमें पाकिस्तान चाहिए, पाकिस्तान चाहिए, अपनी मांग लेके बैठे थे। तो भैया ये क्या कहता है कि हम तो आएंगे ही नहीं, तो इन ये आए नहीं। उधर से यहाँ पर जो एक, अरे कहाँ गया, आ, अच्छा एक शायद मैंने, हाँ ये रहा, ये रहा। हैदराबाद एक देसी ऐसी रियासत थी जिसके प्रतिनिधि संविधान सभा में शामिल ही नहीं हुए। इंपॉर्टेंट है एक चीज। अच्छा, प्रांतों या देसी रियासतों की उनकी जनसंख्या के अनुपात में संविधान सभा में प्रतिनिधित्व दिया गया था। भैया इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब ये होता है कि एक प्रांत से, मतलब ये प्रांत है, यहाँ से कोई उम्मीदवार चुन के गया संविधान सभा में, तो वो जो यहाँ पर जो जनसंख्या थी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये संख्या निर्धारित की गई थी। भैया जनसंख्या ज्यादा है तो दो सदस्य यहाँ से चुन के जाएंगे, जनसंख्या कम है तो एक सदस्य चुन के जाएगा। जनसंख्या कितनी होनी चाहिए थी? दस लाख। अगर दस लाख लोग हैं तो दस लाख लोगों की एक बंदा बाद, मतलब कि एक व्यक्ति जो है वो आगे आवाज लेके जाएगा। तो ये थी। अब यहाँ पर जो थे आ, तीन प्रमुख सदस्यों की, मतलब कि यहाँ पर जो जनसंख्या का विभाजन हुआ था वो मुस्लिम के लिए, सिख के लिए और साधारण के लिए इसमें विभाजित किया गया था। क्लियर। आगे चलते हैं। देखिए संविधान सभा में जो ब्रिटिश प्रांतों में 296 प्रतिनिधियों का विभाजन सांप्रदायिक सांप्रदायिक के आधार पर हुआ था। वही ऑब्वियसली उन्होंने डाल दिया था ना, मुस्लिम मुस्लिम को चुनेंगे, हिंदू हिंदू को चुनेंगे, सिख सिख को चुनेंगे। तो ये जो थी 200 यानी 213 सामान्य, 79 मुसलमान, चार सिख, तो ये विभाजन हुआ था। अब संविधान सभा में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति यानी इनके लिए भी जनसंख्या जो थी वो फिक्स की गई थी 33। क्लियर। और 15 महिला जो थी। अब यहाँ पर एक सवाल बड़ा उठता है कि जो 15 महिलाएं जो थी यहाँ पर, देखिए संविधान सभा का जब गठन हुआ ना, उसमें जो चुन के आने थे तो वहां पर जो सदस्य चुन के आने थे ना, बड़े ही जो लोग आप देखेंगे ना कि भाई थे कौन ये लोग, तो यहाँ पर जो थे ये बहुत अमीर, बहुत पढ़े लिखे, अंग्रेजों ने इन्हीं को प्रायोरिटी दे रखी थी, तो यही चुन के गए हुए थे आगे। तो यहाँ पर कभी-कभी होता है ना कि यार हमने तो कभी बनाया ही नहीं, हमारा तो कभी भागीदार है नहीं। अभी आप देखते हो ना संविधान किनके द्वारा लिखा गया है, संविधान भारत के ही लोगों के द्वारा लिखा गया। भैया जो देखें कि भैया इसमें तो बहुत ऐसे निचले स्तर का कोई व्यक्ति नहीं गया हुआ था, तो इसके ऊपर काफ़ी काफ़ी सवाल भी उठते हैं। अब महिलाओं को बहुत कम थी यहाँ पर, क्योंकि कहा गया था कि कोई महिला नहीं चुनी जाएगी, ये बात बोली गई थी, कोई महिला नहीं चुनी जाएगी, मेल कैंडिडेट होना चाहिए, अमीर होना चाहिए, तो ये चीज़ें वहाँ पे लिखी थी वहाँ पर। अब यहाँ पर जो थी पंद्रह महिलाएं जो थी वहाँ पर चुनी गई थी। नाम याद रखने की अमू स्वामीनाथन, एनी मैस्करन, बेगम एजाज रसूल, दक्षायनी वैल्यदुन, जी दुर्गाबाई, हंसा मेहता, कमला चौधरी, लीला रे, मालती चौधरी, पूर्णिमा बनर्जी, रेणुका राय, सरोजनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर, सुचेता कृपलानी, पंडित लक्ष्मीबाई और विजय लक्ष्मी पंडित। अच्छा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है, रेणुका राय से लेकर ये सारे ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन रेणुका राय, सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृता कौर, ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है सारे के सारे। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर मैंने आपको तीन डेट बताई थी ना, नौ दिसंबर, नौ दिसंबर को पहली मीटिंग होती है जिसके अंदर अस्थायी रूप के अंदर किनको चुन के आते हैं, जो सबसे बुजुर्ग डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को चुना जाता है, भैया आप एक बार लीडर बन जाइए। तो यहाँ पर फिर क्या हुआ, एक परमानेंट लीडर तो चाहिए, तो ग्यारह दिसंबर को एक परमानेंट स्थायी रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। क्लियर। अब तेरह, ये हो गया ग्यारह दिसंबर। अब आते हैं तेरह दिसंबर को, तो पहली मीटिंग मतलब कि जो 1946 13 दिसंबर को क्या हुआ, नेहरू जी ने क्या किया था, वहां पर उद्देश्य प्रस्ताव के साथ इसको प्रारंभ कर दिया था संविधान सभा की कार्रवाई को, ये था। तो तीन डेट काफी इंपॉर्टेंट है, 9 11 13, दो दो का डिफरेंस हो जाएगा यहाँ पे। अच्छा, 22 जनवरी 1947 को ये उद्देश्य उद्देश्य प्रस्ताव था, इसको स्वीकार कर लिया गया और अलग-अलग समितियां बनाई गई, समितियां बनाई गई थी। इसमें से काफी इंपॉर्टेंट थी वार्ता समिति थी, संघ संविधान समिति थी, प्रांतीय संविधान समिति थी, संघ शक्ति समिति थी, प्रारूप समिति थी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट समितियां थी जो यहाँ पर बनाई गई थी। अब यहाँ पर आपके सामने लिखी हुई है ये संविधान समितियां। देखिए संघ समिति, अरे हाँ, ये जो संचालन समिति है इसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संघीय संविधान समिति थी, इसके सदस्य कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रांतीय संविधान समिति थी, इसके कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रारूप समिति डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। यहाँ पर संघ समिति, संघ शक्ति समिति के सदस्य अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू एक तो यहाँ पर हो गए और एक यहाँ पर हो गए, ठीक है, ये दो हो गए। और सरदार वल्लभ भाई पटेल प्रांतीय संविधान समिति एक यहाँ पर हो गई और एक यहाँ पर हो गई। ये मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक संबंधी परामर्श समिति, ये दो इनके अध्यक्ष थे। दूसरे राष्ट्र राष्ट्रध्वज संबंधी तदर्थ समिति, ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद यहाँ पर भी और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद यहाँ पर भी। तो याद रखना है कि कौन कौन सी समिति के अध्यक्ष कौन कौन थे, ठीक है। अब ये जो थी ना मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक संबंधी परामर्श समिति, इसकी दो आ, सब समितियां और थी। एक थी मौलिक अधिकार उप समिति और एक थी अल्पसंख्यक समिति। अच्छा, अल्पसंख्यक उप समिति के जो अध्यक्ष थे वो थे एच सी मुखर्जी, और यहाँ पर इसके जो थे आ, मौलिक अधिकार उप समिति के जे बी कृपलानी, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज को। आगे आते हैं, अब बात करते हैं कि देखिए जो प्रारूप समिति थी Bhim B N Rao, B N Rao द्वारा जो तैयार किए गए संविधान का प्रारूप, उस पर विचार करने के लिए संविधान सभा द्वारा 29 अगस्त 1947 को एक संकल्प समिति संकल्प पारित किया गया। उसमें पारित करके एक प्रारूप समिति का गठन किया गया। वहां पर इस प्रारूप समिति के अध्यक्ष को अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर राजेंद्र सॉरी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को चुना गया था। अब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को चुनकर अलग छह सदस्य और थे, मेन लीडर हो गए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। यहाँ पर इसके बाद जो कौन कौन से सदस्य हैं, सात हैं, जिनके अंदर मेन जो हो गए यानी जो अध्यक्ष हो गए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, फिर इनके बाद एन गोपाल स्वामी अयंगर, अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर, कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, एन माधवराव, बी एल मित्र के स्थान पर आए थे, ये ध्यान रखना। डीपी कहता 1948 में इनकी मृत्यु हो गई थी और इनकी जगह टी टी कृष्णाचारी को सदस्य बनाया गया था। अब संविधान सभा में जो आप बात करें अंबेडकर जी का जो चुनाव जो था वो कहाँ से हुआ था, तो निर्वाचन से जो निर्वाचन हुआ था वो बंगाल से हुआ था। जब देश का बंटवारा हो गया था बाद में फिर वो बम्बई से उनका निर्वाचन हुआ था, तो इंपॉर्टेंट है काफी। 3 जून 1947 की योजना के अनुसार देश का बंटवारा हो जाने के बाद भारतीय संविधान सभा के कुल सदस्यों की संख्या 324 हो गई। स्टार्टिंग में कितनी थी? 389, कितनी आ गई? 324। अब जिसमें 235 स्थान प्रांतों के लिए, 89 देसी जो थे वो देसी रियासतों के लिए यहाँ पर थे। अब जो देश जब आज़ाद नहीं हुआ था उससे पहले एक, एक अंतरिम मंत्रिमंडल की गठन हुआ था जिसके अंदर बात बोली गई थी कौन क्या क्या बनेगा। तो यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू जी को क्या बनाया गया था, भैया आपको इनको विभाग दिया गया था, कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष, विदेशी मामले और राष्ट्रमंडल ये संभालेंगे। सरदार वल्लभ भाई पटेल को गृह और सूचना प्रसारण दिया गया था, बाद में भी यही रहा था। बलदेव सिंह को रक्षा दिया गया था, बाद में भी यही रहा था। जॉन मथाई उद्योग आपूर्ति, लेकिन बाद में चेंज हो गया था। श्री राजगोपालाचार्य शिक्षा, एच सी भाभा कार्य खान, कार्य खान और एवं बंदरगाह, राजेंद्र प्रसाद खाद्य कृषि, आसफ अली रेलवे, जगजीवन राम श्रम। अच्छा यहाँ पर आप देखें लियाकत अली को, लियाकत अली खान को वित्त, आई आई चुंदरीगर वाणिज्य, अब्दुल रब नशत को संचार, जोगेंद्र नाथ मंडल को विधि, गजांतर अली खान को स्वास्थ्य। तो ये चीज़ें थी, ये स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में दी गई थी 1946 में, लेकिन जब देश आज़ाद हुआ तो इसके बाद ये बदल जाते हैं। तो इंपॉर्टेंट होते हैं कि पहले किनको चुना गया था, बाद में किनको चुना गया था। अच्छा, देश के विभाजन के बाद दोबारा से संविधान सभा का गठन हुआ 31 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। अब 31 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी? 289 थी, जिसमें प्रांतियों की संख्या कितनी थी? 229 थी। देसी देसी रियासतों के सदस्यों की संख्या कितनी थी? 70 थी। ध्यान रखना इस चीज में। प्रारूप समिति के प्रारूप समिति ने संविधान संविधान के प्रारूप पर विचार विमर्श करने के बाद 21 फरवरी 1948 को संविधान सभा में अपनी रिपोर्ट पेश की। भैया अब डिबेट करते हैं, बात ये थी सिंपल। अच्छा, संविधान सभा में डिबेट स्टार्ट होती है, यानी प्रथम वाचन स्टार्ट होता है चार नवंबर से चार नवंबर से और खत्म कब होता है? 9 नवंबर 1948 तक चलता है। दूसरा डिबेट यानी दूसरा वाचन कब होता है? 15 नवंबर 1948 से, जो कहाँ कब तक चलता है? 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक चलता है। तीसरा कब चलता है? तीसरा चलता है 14 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से लेकर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। काफी इंपॉर्टेंट है कि पहले की डेट क्या थी, दूसरे की डेट क्या भी थी, तीसरे की डेट क्या थी, कितने वाचन कितने वाचन चले थे। अब ये तीसरा होता है तो यहाँ पर संविधान को पारित कर दिया जाता है, कहते हैं कि ये बिल्कुल ठीक है, हमने सारी चीजें इसके अंदर देख ली हैं। इस समय संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितने उपस्थित है यहाँ पर? Three hundred eighty, two hundred eighty four, लेकिन सदस्यों की संख्या कितनी थी? 299। क्लियर। अब आते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर जो थे 1947 भारत का पहला मंत्रिमंडल, काफी इंपॉर्टेंट है। देखो जरा, मैंने कहा कि पहले कोई और थे लेकिन बाद में थोड़े बहुत चेंज हो गए थे।
तो जवाहरलाल नेहरू, इनको क्या दिया गया था? प्रधानमंत्री जो बन गए थे। राष्ट्रमंडल एवं तथा विदेशी मामले, वैज्ञानिक शोध इनको दे दिया गया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल गृह सूचना एवं प्रसारण राज्यों के मामले इनको दे दिया गया था, काफी इंपॉर्टेंट थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि थे। मोहम्मद अबुल कलाम आजाद को शिक्षा का विभाग मिला था। डॉक्टर जॉन मथाई को रेलवे और परिवहन का मिला था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को क्या मिला था? विधि कानून मिला था। जगजीवन राम को श्रम मिला था। सरदार वल्लभ सरदार बलदेव सिंह को रक्षा मिली थी। राजकुमारी अमृत कौर को स्वास्थ्य, सी एच सी एच बाबा क्या मिला था? वाणिज्य मिला था। रफ़ी अहमद किदवई को संचार मिला था। आर के षणमुगम षणमुगम शेट्टी को वित्त मिला था। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को उद्योग एवं आपूर्ति, वी एन गाडगिल को कार्य, खान और ऊर्जा ये विभाग दिया गया था। अब बात करते हैं, देखिए जो जो वाचन जो चले टोटल समय कितना लगा? दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन। संविधान के प्रारूप पर कुल 114 दिन बहस हुई थी। क्लियर। अब संविधान के निर्माण में कुल भैया कहते हैं कि इतना रुपया खर्चा आ गया था कि तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस रुपया खर्च हुआ थे। संविधान सभा को जब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा पारित कर दिया गया था, लेकिन लागू नहीं किया गया था। लागू किया गया था 26 जनवरी को। 26 जनवरी क्यों? क्योंकि 26 जनवरी को कराची में अधिवेशन हुआ था, तो वहां पर यह बात उठी थी कि भैया आज से हम स्वतंत्रता, इसको स्वतंत्रता के रूप में बनाएंगे। तो यहाँ पर 26 जनवरी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर क्या हुआ, क्या ये कितने लोग, कितने, देखिए जब संविधान जब पारित हुआ था उसमें 22 भाग थे, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे, 8 अनुसूचियां थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर वर्तमान में 22 भाग हैं, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, 12 अनुसूचियां हैं, लेकिन इनके अंदर कुछ सब डिवीजन भी हैं। खैर वो आगे चलेंगे तो बात करेंगे इनके बारे में। देखिए यहाँ पर जो थे 15 अनुच्छेद को तो भैया वहाँ पर लागू कर दिया गया था। 15 कौन से थे? 5, 6, 7, 8, 9, 60, 324, 366, 67, 379, 80, 88, 91, 92, 93, 393 तक। तो ये जो थे ये इन अनुच्छेदों को 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास से ही परिवर्तित कर दिया गया था, यानी लागू कर दिया गया था। बाकी को कब किया गया था? 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई? पूछा जाता है कि 24 जनवरी 1950 को हुई थी। उस दिन संविधान सभा में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया था। संविधान सभा 26 जनवरी 1950 से उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुए आम चुनावों के बाद बनने वाली नई संसद के निर्माण तक भारत की अंतरिम संसद के रूप में इसने काम किया था। काफी इंपॉर्टेंट है। संविधान सभा द्वारा देखिए क्या क्या काम किए गए थे। उन्नीस सौ उनचास मई उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का सत्यापन कर लिया था। देखिए राष्ट्रमंडल क्या थे? कॉमनवेल्थ। कॉमनवेल्थ जैसे कि जो अंग्रेज जो देश छोड़ छोड़ के गए थे ना, अंग्रेजों को एक ख्याल आया क्यों ना जो ये देश छोड़ के गए हैं तो इनको एक साथ लाया जाए, इनको बताया जाए कि भैया ठीक है अब सब मिलके एक साथ रहेंगे। तो इस देश के, तो यहाँ पर जो ये जो देश थे जिनके ऊपर अंग्रेजों का शासन रहा था उनको मिलाकर एक कॉमनवेल्थ यानी राष्ट्रमंडल का निर्माण किया था। इसके अंदर भारत शामिल हो गया था।
अब यहाँ पर इसने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रध्वज को अपनाया था, 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान और 26 जनवरी 1950 को राष्ट्रगीत को अपनाया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर ये चीज़ें हो गई हैं कि क्या चीज़ें लागू की गई थी, ये सब हो गया। अब 26 जुलाई, अच्छा अच्छा फिर से वही आ गया क्या, 26 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को गवर्नर जनरल ने पाकिस्तान के लिए एक पृथक संविधान सभा की स्थापना की घोषणा की थी। क्लियर। ये पाकिस्तान बड़ा हुआ था, ये जब अलग हुआ था इसने कहा था कि मैं तो 14 अगस्त को ही अपना आज़ादी दिवस मनाऊंगा, तो ये 14 अगस्त को मनाता है, बेटा है अपना, कोई बात नहीं, चलता रहेगा। ओके, तो ये आज का बस इतना ही था। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आई होगी और इसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन है या फिर जो भी चीज़ें हैं वो आप लोगों को पीडीएफ के रूप में मिल जाएंगी। टेलीग्राम का एक लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर वहाँ पर ज्वाइन करिए और आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। और लाइक करें वीडियो को पसंद आई है तो, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। ज़्यादा ही पसंद आ गई है तो शेयर कर सकते हैं किसको भैया, वीडियो को भी और चैनल को भी। Thank you, जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में।